हेगा जमक्षित के नेडिया बाक हुए दनाद वीडियो ये वीडियो मेने और सबी वीडियो से काफी अलग है ये रिसर्च जो मैं आपके सामने रखूंगा यहां मेरी नहीं बलकि स्टैंफॉर्ड युनिवसिटी की रिसर्च है भारत ही नहीं बलकि दुनिया के 90 प्रतिश और एक करोरपती आदमी अरबपती बन जाता है भारत के ही नहीं बलकि दुनिया के जितनी भी मिडल क्लास और अपर मिडल क्लास लोग है वो या तो अपने पैसे बैंक में फिक्स डिपाजिट करते हैं या फिर मूच्वल फंड में इन्वेस्ट करते हैं और कुछ लोग र अगर हम अपने पैसे बैंक में फिक्स डिपाजिट और रिसिदेंशिल प्रापर्टी में लगाते हैं तो हम अमीर नहीं बलकि प्रतिवर्श गरीब होते जाते हैं मैं आपको आज इन्वेस्ट करके आज लोग बिलियनेर बन गए हैं दोस्तों अगर आप लोग ने मेरे च इन्वेस्टमेंट कमितिक प्रॉपर्टी में होता है इसमें नंट करने के दो मेजर उसी कंपики में इण्वेस्ट करते में समय रिसिदेंशियल के कंपेर में उसका मूई या वाल्मॉस्ट डबल होता है लेकिन इसका जो रेंट आता है गौस 7 से आच गुना ज्यादा आता और दस साल बाद मुश्किल से रिसिदेंशिल प्रॉपर्टी की रेट डबल हो पाती है लेकिन कमर्शिल प्रॉपर्टी की रेट दस साल में दस गुना बढ़ जाती है एक्जामपल के लिए मेकडानल्स को लेते हैं आप सोच रहोंगे कि वो केवल बर्गर बेच के पैसे कमाता है लेकिन वह कमर्शिल प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करके एक इन्वेस्टमेंट से चार इंकम जनरेट करता है पहला फाइदा कि वह खुद की प्रॉपर्टी ले प्रॉपर्टी से चार तरह से विनफिट लेता है एसेट नमबर टू सेकेंड एसेट में जो इन्वेस्ट करते हैं वह है स्टॉक मार्केट वार्न बॉफट वाल के रिचिस पॉसर में आता है वह वाल के रिचिस पॉसर में से एक केवल स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करके बन गया अमीर लोग stock market में long term investments करते हैं जब कि middle class और upper middle class short term या interday trading के चकर में first कर बरबाद हो जाते हैं ऐसे 50 stock है जिसमें अगर बंदा 10 से 20 साल के लिए पैसा लगा देगा तब वह millionaire से billionaire जरूर बन जाएगा दोस्तों अगर आप उन 50 stock के नाम जानना चाहते हैं तो comment box में comment जरूर कीजिए ताकि में next video इस topic पर बनाओं तीसर asset है business में invest कर लोगते हैं अपना business start करके हर साल 50% growth कर सकते हैं वाल में 10 asset business हैं जिन में कभी भी नुकसान नहीं हुआ है वाल के जितने भी billionaire हैं वह इन 10 business में invest करते हैं उन में से कुछ business बहुत traditional हैं और कुछ business लास्ट 25 सालों से trending में हैं अगर आप इन 10 business के बारे में जाना चाते हैं तो मुझे comment कीजिए ताकि में उस पर भी वीडियो बनाओं asset number 4 वाल के 90% जो billionaire हैं वो आपना कुछ पैसा gold में जरूर invest करते हैं गोल्ड एक ऐसा community है जो आज तक कभी minus में नहीं गया और आज के समय में इसकी growth भी बहुत fast है यह सबसे अच्छा investment इसलिए माना जाता है क्योंकि इसे in cash सेम ले किया जा सकता है asset number 5 5th investment on self development जितने billionaire हैं वो अपनी body, mind और knowledge पर बहुत खर्चा करते हैं और बहुत ही महेंगे महेंगे corporate workshop, investment workshop और self training पर भी खर्चा करते हैं they keep mentors in different fields so that they can be guided properly and stay on track दोस्तों, अगर आप इन 5 assets में इन्वेस्ट करते हैं तो आप भी लग पती से करोर पती जल भी बन जाएंगे और आप अगर आज के दिन में करोर पती हैं तो अरब पती बन जाएंगे thank you guys for watching my video, if you like my video, make sure to hit that like button and subscribe, it's totally free and you can always change your mind later and make sure to comment down below which part of this video you like the most and share this video to others, thank you